Hello students, welcome in our class English by S.B. Swamy Dear students, आज की class में हम पढ़ रहे हैं Class 12th English, Flamingo Books, 4th chapter, The Red Rep इससे पहले के chapters की वीडियो में बना चुका हूँ जो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और यदि आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो आप इससे सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे Flamingo Books से 4th chapter, The Red Rep Red Rep होती है चुहे दानी यह उपर जो चितर दिखा रखा है आज पढ़ते हैं about the author, लेखक के बारे में Selma Legerlov was a Swedish writer Selma Legerlov एक Swedish लेखक थे whose stories have been translated into many languages उनकी कहानिया कई भासाओं में अन्वाद हो चुकी है A universal theme runs through all of them उनकी कहानियों में एक सास्वत विश्यवस्तू होती है A belief that the essential goodness in a human being एक ऐसा विश्वास की मनुश्य में नहीत अच्छाया can be awakened through understanding and love कि मनुश्य में नहीत जो अच्छाया हैं उन्हें शमज और प्रेम के द्वारा जगाया जा सकता है This story is set amidst the minds of Sweden ये कहानी Sweden की खानों के मध्य रची गई है Which in iron ore जो लोह ऐसक से परिपूर्ण है Which figure large in the history and legends of that country जिसें वहां के इत्यास में और वहां की गाथाओं में काफी इस्तान मिला हुआ है The story is told somewhat in the manner of a fairy tale ये कहानी एक परिकथा की सेली में कही गई है Fairy tale होती है परिकथा है आई ये chapter स्टाट करते हैं इसमें मैं बहुत easy way से और पूरा explain करते वे आगे बढ़ूंगा तो आप वीडियो को पूरा देखें ताकि आपके ये chapter अच्छी तरह से clear हो जाएं आई पढ़ते हैं Once upon a time there was a man एक बार एक आदमी था who went around selling small red wraps of wire जो छोटी तारों से बनी हुई चुए दानिया बेशता वा फिरता रहता था He made them himself वह उन्हें स्वयम बनाता था at odd moments इच आउसार चाय जब वह उन्हें स्वयम बना लेता था From the material he got by begging in the stores or at the big farms इन्हें वा दुकानों तथा बड़े फार्मों से मांग कर लाई गी सामरी से बनाता था But even so, the business was not especially profitable लेकिन फिर भी ये कारिये, ये व्यापार फाइदे मंद नहीं था profitable होता है फाइदे मंद So he had to resort to both begging and petty theory to keep body and soul together To keep body and soul together का मतलब होता है जीवित रहना इसलिए उसने जीवित रहने के लिए भीक मांगने और छोटी मोटी चोरियां करने का सहारा लिया Even so His cloths were in rags यां तक कि उसके कपड़े बहुती फटे पुराने चित्रे होए थे His cheeks were shrunken उसके गाल अंदर बेठे होए थे And hunger gleamed in his eyes और भूक उनकी आंखों में दिखाई देती थी No one can imagine how sad and monotonous life can appear to such a vague bond कोई कलपना नहीं कर सकता कि कितना दुखी and monotonous life निरास जीवन Can appear to such a vague bond Vague bond होता है घुमकड इस परकार के घुमकड जीवन जीने वाले के लिए जीवन कितना दुख वरा और निरास पून होता है Who plods along the road वा थकावा सड़क के किनारे चलता रहता है Left to his own meditation और अपने ही चिंतन में खोया वा रहता है Meditation होता है चिंतन करना या ध्यान करना But one day this man, लेकिन एक दिन ये आदमी Had fallen into a line of thought एक सविचार में पढ़ गया था, एक चिंतन में पढ़ गया था Which really seemed to him entertaining जो वास्त में उसे मनोरजन देने वाला प्रतित होता था He had naturally been thinking of his red trips When suddenly he was struck by the idea जब अचानक उसके दिमाग में एक विचार आया That key, the whole world about him कि सारा संसार जो उसके चारों और है The whole world संपुन संसार with its land जिसमें सारी जमीन है And seas समुदर है Its cities सहर है And villages गाओं है Was nothing but a big red trip ये एक बड़ी चुहेदानी के शिवाए कुछ नहीं है It had never existed for any other purpose Than to set bets for people ये दुनिया लोगों को लल्चाने के सिवाए किसी अन्य उद्देशे के लिए अस्तित्वे में नहीं है It offered riches and joys ये दुनिया लोगों को offer करती है, प्रस्तुत करती है धन दौलत, riches होता है, धन दौलत, joys, आनन्द, shelter, सरण देना फुट भोजन, heat, गर्मा हट, clothing, कपड़े एक्जेक्टली एज रेट्रे ओफर्ड, cheese and pork ठीक उसी तरह से जिस प्रकार से एक चुए दानी चुए को चीज, पनीर और pork पश्तुत करती है पॉर्क होता है सुवर का मांस एज सुन एज एनिवन, जो ही कोई let himself, अपने आपको अनुमती देता है be tempted to touch the bed अपने आपको ललचाने के लिए इस लालच को सुने की अनुमती देता है it closed in on him तो वह व्यक्ति इस दुनिया रूपी चुए दानी में बंध हो जाता है and then everything came to an end और फिर सब कुछ समाप्त हो जाता था the world had of course never been very kind to him ये दुनिया, ये संसार उसके लिए कभी भी दयालू नहीं रही थी so it gave him unwanted joy और ये उससे स्वाभविक आनन देता था to think ill of it in this way और इस तरीके से इस दुनिया के बारे में बुरा सोचकर, इल होता है बुरा बुरा सोचकर उससे स्वाभविक आनन्द प्राप्त होता था it became a cherished pastime of hitch ये उसके लिए एक प्रिय मनोरंजन बन गया था during many dreary ploddings dreary होती है निरस ploddings होती है पद्यात्राएं कई निरस और ठकाऊ उपद्यात्राओं के दोरान during यान दोरान to think of people उन लोगों के बारे में सोचना he knew, जिनको वो जानता था who had let themselves be caught in the dangerous snare जिन होने अपने आपको इस खतरनाक जाल में फंसा लिया था snare होता है जाल, dangerous याने खतरनाक and of others और अन्य who were still circling around the day और अन्य कई लोग जो इस लजचारने वाले भोजन के चारों और अभी चक्कर लगाने थे circling होता है चक्कर लगाना one dark evening as he was truding along the road एक साम एक अन्धेरी संध्या को वह शड़क के किनारे गिरते पड़ते जा रहा था ट्रोडिंग होता है गिरते पड़ते चलना सड़क के किनारे किनारे गिरते पड़ते चल रहा था he caught sight of a little gray cottage by the roadside तो उसकी नजर सड़क के किनारे एक श्लेटी रंग की कुटिया पर पड़ी and he knocked on the door उसने उसका दरवजा खट-कट आया to ask shelter for the night उस रात्री को सरन लेने के लिए उसने उस कुटिया का दरवजा नौक किया nor was he refused तो वहां उसको इंकार नहीं किया गया instead of the sore faces which ordinarily met him बजाय कड़वाहट भरे चाहरे जो सामाने तह उससे दिखाई देते थे sore faces होते हैं कड़वाहट भरे चाहरे the owner उस कुटिया का मालिक who was an old man वो एक व्रिद्वेक्ति था without wife और child वो अपने बच्चे और पत्नी के बिना वाहरा रहा था was happy to get someone to talk to in his loneliness व्रिद्वेस अक्यले पन में बाचित कंड़ है तू किसी व्यक्ति को पाकर वो खुस हुआ था लॉनलेस होता है अक्यलापन immediately he put the porridge pot on the fire porridge होता है दलिया पोट याने बरतन और तुरंती उसने दलिया बनाने का बरतन है वो आग पर चड़ा दिया and gave him supper और उसे रात्री का भोजन दिया शपर होता है रात्री का भोजन then he carved of such a big slice और फिर उसने एक बड़ा टुकडा काटा from his tobacco roll अपने तंबाकू के पिंड या roll में से एक बड़ा टुकडा काटा that it was an bath for the stranger's pipe and his oven जो उन दोनों की swim की और अजनभी की चिलम, pipe होती चिलम के लिए परियाप्त था finally he got out an old pack of cards और अंत में उसने एक पुरानी तास की गड़ी निकाली old pack of cards, cards होते थास and played majolish और उसके साथ majolish नाम का एक खेल खेला with his guest until bed time, सोने के समय तक अपने अथिती के साथ वो majolish नाम का गेम खेलता रहा the old man was just as generous with his confidences व्रिद वेक्ती अपनी गौपनियता की बातों में उतना ही उदार था जंदस होता है, उदार confidences होता है, गौपनियता, age with his porridge, जितना वो दलिय के साथ था and टॉबा को और अपनी तंबाको के साथ था मतलब वो व्रिद वेक्ती जितना तंबाको और दलिय के साथ उदार था उतना ही अपनी गौपनियता की जो बाते थी वो बताने के लिए भी उसने उसके साथ उदार था दिखाई The guest was informed at once that in his days of prosperity उसने अपने आथिती को बताया कि एक बार सम्रधी के दिनों में prosperity होती है सम्रधी His host उसका मेजबान had been a cropter एक छोटा किसान था एक रेम्स जो आइन वर्कर्स जो रेम्स जो लोय का कार खाना था उसने काम करता था And he had worked on the land और अपनी जमीन पर भी काम करता था Now that he was no longer able to do day labor अब वह दिन का प्रिश्रम करने में शक्षम नहीं है शमर्थ नहीं है It was his cow which supported him अब तो उसकी गाई उसका सहरा थी Yes that bossy was extraordinary हाँ वह तगड़ी गाई ऐसाधरन थी Extraordinary होता है ऐसाधरन बोशी होता है तगड़ी मोटी या गाई के लिए यूज हो है She could give milk for the creamery every day Creamery होती है मखन साला या डेली यह प्रति दिन मखन साला में भेजने तो दूद देती थी And last month he had received all of 30 kroner in payment और पिछले महीने दूद से उन्हें 30 kroner की रकम प्राप्त हुई थी The stranger must have seemed incredulous, incredulous होता है आविस वसने उस अजनभी को यह बात अवस्य ही आविस वसने प्रत्त हुई थी For the old man got up क्योंकि वो व्रुद वेक्ती खड़ा हुआ and went to the window और खिड़की तक गया Took down a leather pouch और एक चमडे की थेली उतारी Which hung on a nail in the very window frame जो उस खिड़की की थयम से लगी खुंटी Nail होती है, खुंटी में टंगी हुई थी, हंग होता है लटक ना या टांग ना And picked out three wrinkled 10 kroner bills और उस थेली में से उसने तीन सलवटें पड़े वे 10-10 kroner के note निकाले, wrinkled होता है, सलवटें पड़े वे These he held up before the eyes of his guest इन note को उसने मेमान की आँखों के सामने पकड़े रखा Nodding, Novingly, जानभूजग श्री लाते हुए And then stepped them back into the pouch और फिर उसने उन note को वापिस थेली में ठूंच दिया The next day both men got up in good season अगले दिन दोनों वेक्ती सही समय पर उठ गए In good season होता है सही समय पर The crofter was in a hurry to milk his cow Kisaan गाय का दूर निकालने की जल्दी में था Hurry होता है जल्दी में And the other man probably thought और उस अने वेक्ती ने अजनभी ने समवते सोचा He should not stay in bed उसे भी अब विस्तरपर नहीं रहना चाहिए When the head of the house had gotten up They left the cottage at the same time The crofter locked the door and put the key in his pocket उसके सान ने जो अपड़ी के दर्वाजे पर ताला लगाया और चाभी अपने पोकेट में रख ली The man with the red ribs said goodbye and thank you So ये दानी वाले वेक्ती ने अलविदा कहा Goodbye कहा and thank you और धन्यवाद कहा And there upon each went his own way और उसके बाद फिर परतेग अपने रास्ते चलेगे But half an hour later लेकिन आदा घंटे बाद The red tray peddler चुए दानी बेशने वाला थेरी वाला Peddler होता है थेरी वाला Stood again before the door उन्हें दर्वाजे पर आख़डा वा He did not try to get in उसने अंदर घुषने की कोशिस नहीं की However, Halanki He only went up to the window वो केवल खिड़की तक गया Smashed a pen Pen होता है सिसा Smashed होता है तोड़ना उसने खिड़की का सिसा तोड़ा Stuck in his hand अपना हाथ अंदर डाला And got hold the pouch With the 30 kroner और 30 kroner बाल थेरी को अपने हाथ में पकड़ लिया He took the money And thrust it into his oven pocket उसने धन निकाल लिया और इसे अपनी जेब में ठूश लिया Thrust होता है ठूशना Then he hanged the leather pouch Very carefully back in its place And went away और फिर उसने चमड़े की थेली को बहुती सावधानी से Careful लिया ने सावधानी से वह अपिस उसी स्तान पर लटका दिया And went away और वहाँ से चला गया As he walked along with the money In his pocket He felt quite pleased With his smartness जब वह अपनी जेब में पैसा लेकर चला He felt quite pleased तो वह बहुत प्रसन हुआ With his smartness अपने चातुरिये पर अपने चतुराई पर He realized उसने मैसूस किया Of course वास्तो में That at first He dared not continue On the public highway कि सुरू में तो वह सार्जुन राष्ते विसलने का सास नहीं कर सकता But must turn off the road उसे इस सड़क से हटना होगा Into the woods और जंगल में से होकर जाना होगा During the first hours This caused him no difficulty शुरू के घंटे में तो उसे कोई परहसानी नहीं हुई Later in the day It became worse लेकिन दिन की बाद की स्थिती उसके लिए बिगड गई वर्स हो गई खराब होई For क्योंकि It was a big and confusing forest क्योंकि एक बहुती बड़ा और confusion करने वाला जंगल था Which he had gotten into जिसमें वो प्रवेस कर गया था He tried to be sure To walk in a definite direction उसने आस्वस्त होने के लिए एक definite direction एक निश्चित जिसा में चलने का प्रियास किया कौशिस की But the paths twisted back and forth So strangely किन्तु रास्ता पिच्छे आगे की और अजीव प्रकार से घूम रहा था He walked and walked Without coming to the end of the wood वह चलता रहा चलता रहा लेकिन उस जंगल का कोई अंत नहीं आए And finally he realized अंत में उसने महसूस किया That he had only been walking around in the same part of the forest और अंत में वह जान गया था कि वह जंगल के एक हिसे में चकर लगा रहा था All at once he recalled his thoughts और तुरंती उसे अपना वह विचार याद आया About the word संसार के बारे में And the ratrap और उस तुएदानी के बारे में Now his overturn had come कि अब उसकी बारी आ गई थी इस तुएदानी में फंसने की He had let himself be fooled by a bat And had been caught उसने स्वेम को एक लालच के द्वारा मुर्क बना लिया था And had been caught और इसमें फंस गया था The whole forest संपूर्ण जंगल with its trunks and branches अपने तनों और साखाओं के द्वारा Its thickets and fallen logs इसके मोटे और गिरेवे लठों के द्वारा Closed in upon him उसमें अपने आपको बंद कर चुका था An impenetrable prison एक अभिद्वे जैल के समान जिसे भैदा नहीं जा सके इस परकार की जैल में वो फंस दुका था From which he could never escape जिससे वो कभी बच कर नहीं जा सकता था It was late in December ये December का आखरी भाग था Darkness was already descending over the forest अन्देरा पहले सी जंगल पर चाने लगा था This increased the danger इसने खत्रे को और बढ़ा दिया था And increased also his gloom और उसकी उदासी को भी बढ़ा दिया था And despair और निरासा को भी Finally अन्त में he saw no way out और अन्त में उसे कोई रास्ता नहीं दिखाई दिया And he sank down on the ground और वो जमीन पर लुड़क गया Sank down होता है लुड़क जाना Ground याने जमीन Tired to death ठकेवा मरेवे के समानों जमीन पर लुड़क गया Thinking that his last moment had come और ऐसा सोचने लगा कि अब मेरा अन्तीम चन आ गया था अन्तीम समय आ गया था But just as he Laid his head on the ground लेकिन जो ही उसने अपना सिर जमीन पर रखा He heard a sound तो उसे एक आवाज सुनाई दी A hard regular thumping एक जोरदार ठक्टक की आवाज उसे सुनाई दी There was no doubt वहाँ अब कोई संदे नहीं था As to what that was की वो आवाज क्या थी He raised himself उसने अब स्वेम को उठाया Those are the hammers Strokes From an iron wheel वो हतोडों के आघात की आवाज एक लोए की मील में से आ रही थी Iron wheel होता है लोए का कार खनाया लोए की मील He thought उसने सोचा There must be people nearby तो अवस्चे ही यहाँ आसपास लोग होंगे He summoned all his strength उसने अपनी पूरी सक्ती बटोरी Got up उठा And staggered in the direction of the sound और उस आवाज की दिसा में लड़कडाता हुआ चलने लगा Staggered होता है लड़कडाता हुआ The rams जो iron workers Rams जो iron workers लोए का कार खना Which are now closed down जो अब बंध हो चुका था Were not so long ago A large plant वो बहुत समय पहले एक बहुत बड़ा कार खना था Large plant या ने बड़ा कार खना With smelter जिसमें लोह गलाने की भटियां थी Rolling meal लोह को ढालने के कार खने थे And forge और लोह को गरम करने की भटियां थी In the summer time Long lines of Heavily loaded barges गरमियों में उपर तक भरी हुई मालवाहक नावें And Scouse Slid down the canal और चप्टे तल की नावें उस नहर में चलती थी Scouse होता है चप्टे तल की नाव Barges होती है मालवाहक नाव Which led to A large inland lake जो एक बड़ी अंपस्त लिए जील की ओड़े जाती थी Inland lake होती है अंपस्त लिए जील And in the winter time और सर्दियों में The roads near The mill Were black from all the Coldest और सर्दियों में कार खाने के निकिट की सडक है वो कोईले की धुल से काली हो जाती थी Which sifted down from the big charcoal crates जो कोईले के बड़े-बड़े खांचों से च्छन करकर गिरती थी Crates होते खांचे, charcoal यान कोईला During one of the long dark evening Just before Christmas Christmas से ठीक पहले की Lambi अंधरी संद्याओं में से एक संद्या को The master smith मुखे लोहार And his helper और उसका सायक Set in the dark force Near the furnace भट्टी के पास लोहार खाने में बेठे वे थे Which had been put in the fire उस कच्चे लोहे को वो आग में डाल चुके थे To be ready to put on the anvil और वे कच्चे लोहे को अरन पर पीटे जाने योगे होने का इंतिजार कर रहे थे लोहे को गरम करने के बाद उसे पीट करके उसको आकार परदान किया जाता है Every now and then One of them got up पर तक समय उनमें से कोई एक उठता To stir The glowing mass Glowing होता है चमकता हुआ Mass यान धेर उस चमकते हुए लोहे के धेर को हिलाते With a long iron bar एक लंबी लोहे की छड से जो आग की भटी में डाला वा था उसे चमकते हुए लोहे के धेर को हिलाते Returning in a few moments Dripping with Prespiration और पसीने से भीगे वे कुछ इक्षम में वापिस से लोटा थे Prespiration होता है पसीना Dripping होता है गिरता हुआ दो यद्देपी As was the custom जैसे वहां की पर्था थी रितिरिवाज था He wore nothing But a long shirt वे एक लंबी shirt के शिवाए And a pair of wooden shoes और एक लकड़ी के जूतों के सिवाए कुछ नहीं पाहनते थे All the time There were many sounds To be heard in the forge पूरे समय उस लोए खाने में कई धोनिया सुनी जाती थी The big bellows ground बड़ी जो धोंकनी निया थी वो कराती रहती थी धोंकनियों में आवाज आती रहती थी And the burning coal cracked और जलता वा कोईला तूरता वा कड़कडाता था Cracked होता है कड़कडाना The fire boy sold charcoal into the more of the furnace आग जलाने वाला लड़का भट्टी के पेट में कोईला जोंकता था More होता है पेट Swallowed होता है जोंकना With a great deal of clatter जिससे भोज जयाता क्रक्राट की आवाज होती थी Outside rolled the waterfall और बहार जलपरपात दहारता था And a sharp north wind whipped the rain against the brick-tiled roof और एक तीखी उत्री हवा बरसात को इंटो से बनी छत पर कोडे की तरे मारती थी Weeped होता है कोडे मारना It was probably on account of all this noise समभवतिया इस store के कारण That the blacksmith did not notice उस लोहार ने ध्यान नहीं दिया That a man had opened the gate की एक व्रेक्टी ने दरवाजा खोला था And entered the forge और इस लोहे के कार खाने में परवेश कर गया था Until he stood close up the furnace जब तक कि वह आदिन बटी के निकट कड़ा नहीं हो गया था तब तक उसे इस बात का पता नहीं चला था और चुए दानी बेशने वाला देखती है इस लोहे के कार खाने के अंदर स्रण दरने के लिए आ जाता है और इस class में इस chapter को यहीं finish करते हैं